और आज की जो हमारी अपडेट है दोस्तों, बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही भयंकर अपडेट है। मैं आपको बताना चाहता हूं दोस्तों, जो HPPSC है उन्होंने जो है नोटिफिकेशन जारी की है, जिस नोटिफिकेशन में हमें ये पता चला है कि जो भी आपकी क्लास वन, क्लास टू और क्लास थ्री की जॉब्स हैं वो किस तरह से रहेंगी। तो आज जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं, आज हम दोस्तों क्लास थ्री के बारे में डिस्कस करेंगे। तो मैं आपको बहुत अच्छे से और बहुत विस्तार से हर एक चीज़ बताऊंगा कि क्या क्या जो है चीज़ें आपके साथ रहने वाली है। तो इससे पहले आप सभी एक बार प्लीज़ मुझे ये कंफर्मेशन दे दीजिए कि आप सभी के लिए ऑडियो और वीडियो एकदम मस्त है, तो हम अपनी क्लास को बहुत अच्छे से शुरू कर सकते हैं। क्या आप सभी के लिए ऑडियो और वीडियो क्लियर है? चलिए जी, बहुत बढ़िया। देखिए दोस्तों, जो HPPSC है, Himachal Pradesh public service commission, जो क्लास थ्री की मैं बात कर रहा हूं, वहां पे आपके जो एग्जाम्स रहेंगे दोस्तों, वो इस बार दो एग्जाम्स वो कंडक्ट करने जा रहे हैं। एक आपका पेपर वन रहेगा और एक आपका पेपर टू रहेगा। तो सबसे पहले जो मैं बात करने जा रहा हूं, मैं पेपर वन की बात कर रहा हूं कि वो किस तरह से जो है पैटर्न रहने वाला है। तो पेपर वन में आपको HPGK के तीस सवाल रहने वाले हैं, करंट अफेयर्स और इंडिया जीके के, जिसमें आपकी हिस्ट्री, जियोग्राफी, पॉलिटी सारी चीज़ें इंक्लूडेड रहेंगी, प्लस करंट अफेयर्स इंक्लूडेड रहेंगे, वो थर्टी मार्क्स का रहेगा। उसके अलावा हिंदी आपको बीस मार्क्स की रहेगी और इंग्लिश आपको बीस मार्क्स की रहने वाली है। जो टोटल नंबर आपको रहने वाले हैं दोस्तों, वो हंड्रेड क्वेश्चंस आपको रहने वाले हैं टोटल, ठीक है। और हर एक क्वेश्चन जो है एक मार्क्स का रहने वाला है, यानी हंड्रेड मार्क्स का जो है आपका पेपर होगा। लेकिन ये पेपर जो है आपको ये नहीं बताएगा कि अगर आपने एग्जाम अच्छा किया तो आप नौकरी लगेंगे, जी नहीं। ये जो पेपर है ये सिर्फ पासिंग मार्क्स वाला है, यानी आपको इसमें सिर्फ 35% मार्क्स लेने हैं या उससे ज्यादा भी ले सकते हैं, तो आप जो पास हो पाएंगे एग्जाम में फॉर पेपर टू। सिलेक्शन जो आपको देगा वो पेपर टू देगा। समझिए बात को कि यहां पर होगा क्या, जो नेगेटिव मार्किंग होगी, अभी उन्होंने ऐसा मेंशन नहीं किया है कि कितनी नेगेटिव मार्किंग होगी। एज पर जो हम सोच रहे हैं कि या तो 0.25 नेगेटिव मार्किंग होगी, यानी चार सवाल पर आपका एक सवाल गलत होगा, या तीन सवाल पर एक सवाल गलत होगा अगर 0.33 होती है तो। अब आपको एक चीज समझना जरूरी है कि यहां पर जो पेपर वन है, ज्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट करके या ज्यादा नंबर लेके कोई नौकरी हासिल नहीं कर सकता। यहां पर नेगेटिव मार्किंग है, सिर्फ आपको यहां पर पासिंग मार्क्स हैं। लेकिन जो पेपर टू है, एक चीज और ध्यान में रखनी है, ये दोनों पेपर एक ही दिन में होंगे, सेम डे में होंगे। जैसे फॉर एग्जांपल आज आपकी थर्ड ऑफ मे है, तो थर्ड ऑफ मे को ही आपका पेपर वन भी होगा और पेपर टू भी होगा, यानी टोटल जो टाइमिंग आपकी रहेगी वो तीन घंटे की रहेगी। जो पहला पेपर है उसके लिए आपको एक घंटा रहेगा और जो दूसरा पेपर है उसके लिए आपको दो घंटे का समय रहेगा।
और जो दोनों पेपर आपके रहेंगे वो दोनों पेपर ऑब्जेक्टिव रहेंगे फॉर क्लास थ्री, इसमें सब्जेक्टिव नहीं होगा, यानी आपको एमसीक्यू फॉर्मेट में ही पेपर करना है, ये चीज तो कंफर्म है। उसके अलावा जैसे जो आपका सब्जेक्टिव एप्टीट्यूड टेस्ट है पेपर टू, ये डिपेंड करता है आपके एग्जाम्स के ऊपर। फॉर एग्जांपल आप मान के चलिए कि JBT Commission की आप तैयारी कर रहे हैं, तो JBT Commission की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो पेपर वन तो सभी के लिए सेम एज इट इज है, जिसमें एचपीजी के, करंट अफेयर्स, इंडिया जी के, हिंदी इंग्लिश रहने वाला है। लेकिन जो उसका सेट होगा उसमें क्या होगा दोस्तों कि जैसे आपकी जो साइकोलॉजी है वो आ सकती है, ठीक है। यानी अगर हम JOA IT की बात करें तो जैसे पेपर वन में तो सेम एज इट इज ये रहेगा, लेकिन इसमें जो कंप्यूटर है वो आ सकता है। बात समझ पा रहे हैं? तो जो पेपर टू है वो आपको सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आएगा, लेकिन इसमें भी एक रोमांच ये है कि इसमें भी नेगेटिव मार्किंग है, लेकिन यहां पर आपको पासिंग मार्क्स नहीं चाहिए पेपर टू में। यहां पर जो कट ऑफ बनेगी, जो मेरिट बनेगी, उसके बेसिस पर ही दोस्तों आपको नौकरी लगेगी। यह बात क्लियर है। बाकी साथ ही साथ में मैं सबके कमेंट्स भी पढ़ रहा हूं, गौरव जी के पढ़ रहा हूं, राहुल जी के, पंकज जी के। रीजनिंग भी होगी दोस्तों, आपका मैथ्स भी होगा। जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि आप एचआरटीसी की तैयारी कर रहे हैं Conductor की, लेकिन वहां पर जो मैथ्स है उसमें आपको सेट वाले एग्जाम में मैथ्स और रीजनिंग आ सकती है, क्योंकि इसके बारे में अभी उन्होंने हमें ज्यादा अपडेट नहीं किया है। जैसे ही अपडेट हमें मिलेगा तो वो भी आपको बता दिया जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों, जैसे फॉर एग्जांपल आप एसआई की तैयारी कर रही हैं, जेबीटी की तैयारी कर रहे हैं, एचआरटीसी Conductor की तैयारी कर रहे हैं, JOA IT की तैयारी कर रहे हैं, आप दोस्तों क्लेरिकल की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी क्लर्क की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो दोस्तों हमारा जो बैच है न्यू पैटर्न के अकॉर्डिंग जो हमारा बैच है दोस्तों, ये फिफ्थ ऑफ मे को बैठने जा रहा है, यानी परसों से फिफ्थ ऑफ मे से बैच बैठने जा, जा रहा है। तो ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स ये कोशिश करें कि हमारे साथ जुड़ें। आपको स्क्रीन पर नंबर दे रखा है दोस्तों, ठीक है, इस नंबर पे आप कॉल या फिर व्हाट्सएप करेंगे। डिस्क्रिप्शन आप जैसे ही देखेंगे, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं भी यहां पर देख रहा हूं, तो जैसे ही आप ये कट करेंगे आपको जस्ट मोर पे जाना है और मोर के बाद आप जैसे ही देखेंगे यहां पर आपको नंबर और व्हाट्सएप में शो हो रहा है, तो ये वाला जो आप इस पर क्लिक करेंगे आप डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं कि सर हम इस कोर्स की तैयारी कर रहे हैं, हम इस चीज के बारे में अपडेट कीजिए। क्योंकि इससे पहले जो दोस्तों Live Classes में हमारे साथ 2000 प्लस स्टूडेंट्स जुड़ चुके हैं और बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो नौ, नौकरी हासिल कर चुके हैं। आप हमारी प्ले स्टोर पर एप्लीकेशन पे भी जा सकते हैं। इसी के साथ साथ आप इंस्टाग्राम पे HPEXamaffairs नाम से भी विजिट कर सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको यह बताना चाहता हूं दोस्तों कि जो इस बार HPPSC ने नया एग्जाम पैटर्न निकाला है, ये बहुत ही सोच समझ के निकाला है। अब वो तुक्के वाली गेम नहीं रही है ना कि तुक्का लगाया और नौकरी लग गई, जी नहीं। जो तुक्के वाले हैं दोस्तों वो पेपर वन में ही आउट, और जो पढ़ने वाले हैं वो पेपर वन में भी इन और पेपर टू में भी इन, और वो नौकरी हासिल करेंगे।
ठीक है। बाकी अगर आपको दोस्तों किसी भी टेस्ट की जानकारी चाहिए या कुछ भी आपको अपडेट चाहिए तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। देखो, जो सिलेबस रहने वाला है वो आपके एग्जाम्स के ऊपर वेरी करेगा। जैसे ही मान लीजिए कि JOA IT की नोटिफिकेशन जारी होती है तो हम आपको JOA IT के बारे में अपडेट करेंगे। HRTC conductor की अभी आउट हुई है तो उसके बारे में हम आपको अपडेट करेंगे। JBT Commission का होगा तो उसके बारे में अपडेट करेंगे। अगर जैसे एसआई का है, पहले क्या होता था दोस्तों एसआई में कि जो साइंस रहती थी वो ज्यादा रहती थी, तो क्या पता इस बार एसआई के पेपर में जो सेट वाला पेपर है यहां पर साइंस ज्यादा है। बात समझ रहे हैं आप? तो कहने का मतलब यह है दोस्तों कि इस बार तैयारी आपको बहुत सोच समझ के करनी है, तो इसीलिए मैं आपको कह रहा हूं कि आप हमारे साथ जुड़िए और बेहतरीन तरीके से तैयारी कीजिए, क्योंकि हमारे साथ दोस्तों बहुत से स्टूडेंट्स जो हैं पहले भी ज्वाइंट है। क्योंकि अगर मैं आपको पहले की बैच की बात करूं दोस्तों, तो पहले हमारा क्या रहता था कि हम जो आपको स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करते थे बहुत बेहतरीन तरीके से प्रोवाइड करते थे। आपको क्लाउड स्टोरेज के थ्रू हम वीडियोस और, अ, स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करते थे। आपको डायरेक्टली फोल्डर्स बने हुए होते थे, आप जैसे ही बेसिकली फोल्डर्स पे क्लिक करते थे आपके लिए सारी वीडियोस खुल के आती थी, ठीक है। तो इसी में आपको नोट्स भी रहते थे, और ये ऐसा नहीं है कि ये कोई कॉपी किए हुए नोट्स हैं दोस्तों, ये हैंड रिटन नोट्स हैं जो आपको एज it is करवाए जाते हैं। आप चाहे जूम जितना मर्जी कर लेंगे, चीज फटेगी नहीं, आपको बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर चीज दिखेगी। इसी के अलावा वीडियोस भी आपको दोस्तों, नोट्स भी आपको इसी के अंदर रहते हैं, हर एक चीज अपडेट रहती है। जैसे लेक्चर वन मेमोरी का है, ये कंप्यूटर की बात की जा रही है। अगर आप एचपीजी के जियोग्राफी की बात करेंगे, जैसे अगर आप जियोग्राफी की बात करेंगे तो जियोग्राफी पे आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि लेक्चर 35, 37 है ना, इस तरह से पूरी की पूरी क्लासेस आपकी बहुत अच्छे से अपडेट की जाती हैं। जैसे साइको की क्लासेस आप देखेंगे, है ना, तो इस तरह से पूरा का पूरा अपडेट रहता है। जैसे एचपीजी के आप क्लिक करेंगे, कांगड़ा पे आप क्लिक करेंगे तो कांगड़ा के अलग लेक्चर्स हैं, सिरमौर के अलग लेक्चर्स हैं, मंडी के अलग लेक्चर्स हैं, बहुत सिस्टमेटिकल वे में। और दोस्तों जो फीस है वो आपकी सोच से भी कम है। कोई सोच रहा होगा दस हजार है, पांच हजार है, नहीं दोस्तों, जो फीस है वो मात्र सिर्फ, जी हां दोस्तों, दो हजार है। और इसमें दोस्तों हम आपको दोनों पेपर्स की तैयारी करवाएंगे, पेपर वन की भी और पेपर टू की भी। तो दोस्तों समय बहुत कम है, अगर नोटिफिकेशन HPPSC ने जारी कर दी है तो आपका यह काम है कि इस नंबर पर मैसेज जारी कीजिए और बताइए कि सर हमने इस टेस्ट की तैयारी करनी है और हमें करवाइए। फिफ्थ ऑफ मे से बैच बैठ रहा है दोस्तों, फिर सिलेबस आगे जाता है, स्टूडेंट्स बाद में देखते हैं। तो जो भी आपके भाई बंधु जो भी तैयारी कर रहे हैं उन तक ये चीज़ पहुंचाइए कि बहुत सबसे कम हिमाचल में दोस्तों सबसे कम दाम पर, महीने की फीस नहीं बता रहा हूं आपको, ये ये मैं आपको फीस बता रहा हूं वन टाइम, आपको सिर्फ एक बार पे करना है, जिसमें आपको study material plus live class की videos plus recorded videos plus test series, study material A to Z, ठीक है। जैसा अमेजन है ना आपका ए टू जेड, उसमें हर एक चीज मिलती है, तो वैसे ही दोस्तों हमारा कोर्स है ए टू जेड कोर्स, ठीक है। इसमें आपको वीडियोस, lectures, ऑफलाइन लेक्चर, सारी चीजें मिलेंगी धड़ाधड़, ठीक है। तो आज के लिए जो अपडेट आपको मैं करने के लिए आया था वो इसी अपडेट के लिए आया था दोस्तों, ठीक है। तो अगर आपको फिर भी कोई समझ नहीं आई या कुछ भी समझ नहीं आया तो आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं और हमें कमेंट्स के थ्रू भी बता सकते हैं। तो हमारे साथ जुड़ने के लिए दोस्तों आपका तहे दिल से धन्यवाद। अब हमारी मुलाकात होती रहेगी। आज के लिए सिर्फ इतना ही। Thank you.